दोस्तों एक बार फिर फूड विट लाइफ में आपका हार्दिक स्वागत करें रौ फूड कैटेगेरी में एक नई वेराइटी के साथ फिर आपके सामने उपस्तित हैं आज हम बनाएंगे रौ डेट्स यानि कच्चे खरेक का जूस इससे पहले कि हम बनाना शुरू करें आपसे मैं यह कहना चाहूंगा कि रौ डाइट से आप बोडी डिसॉडर और क्रोनिक डिसिजिस जैसी की आई बलड प्रेशर, लाइबिटीज, अर्थराइटिस, पिसी ओडी, उबेसिटी, एसिडिटी, हैर फॉल और ऐसी कई बिमारिय सिर्फ रौ डाइट अपनाने से आश्चे जनक रूप से दूर कर सकते हैं, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि आप फुड विट लाइफ का इंट्रोड़क्टरी वीडियो हवश्य दिखी, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, अगर आपको इस बार आज हम बनाएंगे, रौड डेट, फ्रेश रौ खारेक का जूस, जो लोग वेट लूस करना चाहते हैं, या डाइबिटिक है, हाई ब्रड प्रेशर है, या बोडी टीटॉक्स करना चाहते हैं, उनके लिए यह बहुत ही उप्योगी है, फ्रेश रौ डेट, एपल जैसा हा इगनेशन, केल्शन, फोटेशन, विटामिंग A और विटामिंग K और मुख्यक घटक, ग्लुकोष, शुक्रोष, फ्रुटोष हैं, रौड डेट जूस एक कंप्लीट इम्मुनिटी बूस्टर डोज है, दोस्तों जिनको बार बार खानी की इच्छा या क्रेविंग होती ह उसके लिए ये बहुत ही लाबदाई है, क्योंकि ये जूस पीने के बाद एक दो गंटे तक कुछ खाने की जरूरत महसूस नहीं होगी, तो दोस्तों शुरू करते हैं, इसके लिए हमीचाहिए 12 से 15 सीड निकाले हुए फ्रेश जूसी रॉड डेट्स, अभी मार्केट में इसका सीजन चल रहा है, और बहुत ही वेराइटी फुल फ्रेश डेट्स अवेलेबल हैं, इसके लिए एक छोटा सा स्किन निकाला हुआ अद्रक का पीस ले लेंगे और उसके छोटे टुकडे कर देंगे, अब दोनों को आधा ग्लास पानी के साथ मिक्षर में मिक्स करें, और मिक्स करने के बाद उसको अच्छी तरह छान लेंगे, दोस्तु मैंने नॉर्मल स्टेंगर की जगा ये प्लास्टिक का फिल्टर यूज किया है, जोकि ज्यादा कर्मिलिंट और एफेक्टिव है, इसमें स्क्वीज करके जब जूस निकालते हैं, तब मैक्सिमम के साथ जूस निकलता है, और बहुत ही कम रेसिड्यू रहता है, अब हम उसमें आजा निम्बू का रस डालेंगे, दोस्तों हम इसमें निम्बू और अध्रक एड़ करता हैं, तो इसका टेस्ट बिल्कुल गरने के जूस की तरह हो जाता है, नॉर्मली बच्चे खारेक समस्या रहती है, दोनों के लिए जूस एक सही सॉल्यूशन है, और ये देखिए, हमारा रोड डेट डेटॉक्स इम्मूनिटी बूसर जूस तयार है, नॉर्मली इसमें स्वीट्मन मिलाने की ज़रूरत तो नहीं है, पर जो लोग ज्यादा मिठा पसंद करते हैं, वो इसम मात्रा में गुड मिला सकते हैं, दोस्तों रोफूड डायेट सिस्टम में हम कभी चीनी या शुगर का इस्तेमाल नहीं करते हैं, दोस्तों फूड विट लाइफ में आज इतना ही, अगले एपिसोड में रोफूड केटे करी में एक नई वेराइटी के साथ आपके सामने उ यह वीडियो पसंद आ रहा है, तो उसको लाइक, शेप और सब्सक्राइब करना ना भूलें, तब तक के लिए नमस्ता धन्यवाद